Good morning childrens. Chapter twelve, ईमानदारी का इनाम। एक गाँव में एक लकड़हारा रहता था। वह बहुत ही परिश्रमी और ईमानदार था। वह नित्य जंगल में जाता, लकड़ी काटता और बाजार ले जाकर उसे बेचता था। <coughs> जो भी धन उसे मिलता उसी से अपना और अपने परिवार का पालन पोषण करता। मतलब लकड़हारा बहुत परिश्रमी था, वो लकड़ी बेचकर अपने परिवार का पालन पोषण करता। एक बार वह लकड़हारा नदी के किनारे एक पेड़ से लकड़ी काट रहा था। अचानक उसकी कुल्हाड़ी हाथ से छूटकर नदी में जा गिरी। लकड़हारा दुखी होकर नदी के किनारे बैठा था कि एक जलपरी पानी से बाहर निकली। उसने लकड़हारे की उदासी का कारण पूछा, उदास क्यों हो भाई? एक दिन लकड़हारा नदी के किनारे लकड़ी काट रहा था तो उसके हाथ से लकड़ा कुल्हाड़ी छूटकर नदी में जा गिरी। वो उदास हो गया और बैठ गया। अब नदी में से एक जलपरी निकली और उसने लकड़हारे से पूछा कि उदास क्यों हो? क्या कहूँ, लकड़ी काट रहा था, मेरी कुल्हाड़ी नदी में गिर गई, मुझे गोता लगाना भी नहीं आता, वह मेरी कमाई का साधन थी। लकड़हारे ने उत्तर दिया। लकड़हारा बोलता है कि मैं क्या करूँ, मेरी कुल्हाड़ी नदी में गिर गई और मुझे तैरना वैरना भी नहीं आता है, मैं वो मेरी रोजी रोटी का साधन थी। जलपरी बोली, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी कुल्हाड़ी निकाल सकती हूँ, तुम यहीं बैठो, मैं अभी लाती हूँ। जलपरी ने पानी में डुबकी लगाई और एक सोने की कुल्हाड़ी निकाल कर लाई। वह बोली, लो अपनी कुल्हाड़ी। जलपरी कहती, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी कुल्हाड़ी ला कर देती हूँ। जलपरी नदी में कुल्हा डुबकी लगाई और सोने की कुल्हाड़ी निकाली और उसे दी। कुल्हाड़ी देखकर लकड़हारा और उदास हो गया और बोला, यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, लगता है मैं अब अब नहीं मिलेंगी। सोने की कुल्हाड़ी देखकर वो उदास हो गया और कहता कि यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। वो कहता है, लगता है मुझे अब मेरी कुल्हाड़ी नहीं मिलेंगी।